हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Tecno Spark 20 Pro phone में आप लोग Otg connect कैसे कर सकते हो। अगर आपके पास एक Tecno Spark 20 Pro phone है और इस फ़ोन में जो है आपको Otg connect करना है। अगर आपके फ़ोन में Otg connect नहीं हो रहा है गाइस, Otg आप लोग लगा रहे हो, Otg में जो भी लगा रहे हो, pen drive, SSD card या मेमोरी कार्ड जो भी लगा रहे हो, वो आपके फाइल मैनेजर पे शो नहीं हो रहे, मतलब आपके फ़ोन में जो है वो Otg connect नहीं हो रहे। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में Otg को कनेक्ट कर सकते हो, आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Otg connect करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद मोर कनेक्शंस का ऑप्शन मिलेगा, मोर कनेक्शंस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद Otg का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपको यहाँ पर Otg का ऑप्शन नहीं मिल रहा है गाइस, मोर कनेक्शन पे जा रहे हो लेकिन Otg का ऑप्शन यहाँ पर मोर कनेक्शन पे नहीं मिल रहा है आपको, तो मैं और एक तरीका बताऊंगा Otg के ऑप्शन को लाने के लिए। उसके लिए आपको सेटिंग्स में आना है और सर्च सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, सर्च सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको टाइप करना है गाइस Otg। Otg type करते ही यहाँ पर आपको एक Otg का ऑप्शन मिलेगा। Otg के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो Otg का ऑप्शन जहाँ पर भी रहेगा गाइस वो शॉर्टकटली इजीली आपके फ़ोन में आ जाएगा। तो इसको आपको ऑन कर देना। ऑन करते ही आपके फ़ोन में जो है Otg connect हो जाएगा। हालांकि ये ऑप्शन ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है गाइस, लेकिन कभी कुछ प्रॉब्लम की वजह से ये ऑन नहीं हो पाता है। तो जब भी Otg connect नहीं होता तो आपको इसको चेक करना है, अगर ये बंद है तो इसको ऑन कर देना, ऑन करते ही कनेक्ट हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Tecno Spark 20 Pro phone में Otg connect कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।